दज शोलर सिस्टम यानि शौर मंडल शौर मंडल के सबी ग्रहोमत से पित्वी ही एक ऐसा ग्रह है जिस पर जीवन शंबव है और शौर मंडल में पित्वी एक ऐसा ग्रह है जिस पर जल तीनों आवस्थाओं में पा जाता है तो आईए हम प्रित्वी से जुड़े कुछ रोततत्त के बारे में जानते हैं, चलिए वीडियो इश्टाप विज्ञानिकों की माने तो प्रित्वी का निर्मान लगवग 4.5 बिलियन साल पहले हुआ था और इस पर जीवन का अस्तुत्व लगवग 4.1 बिलियन साल पहले हुआ था नमबर टू प्रित्वी का रेडियस यानि तिर्ज्या लगवग 3,959 माईल्स यानि 6,371 किलोमीटर है और हमारे पित्वी शौर मंडल का पांचवा सबसे बड़ा करा है नमबर थ्री चुंकि प्रित्वी को बाहरी अंत्रीक से देखने पर यह नीले रंग का तारा प्रतीत होता है इसलिए इसे ब्लू प्लानेट भी करते हैं नमबर फोर प्रित्वी की शता पर 70% से अधिक पानी और 21% ऑक्सीजन है नमबर फाइब मारी प्रित्वी के पाश इसका खुद का प्रैक्तिक उपग्रह चंद्रमा है जो प्रित्वी के आकार का लगभग 27% है और चंद्रमा की तिर्जिया लगभग 1738 किलोमेटर है आपको तो पता होगा प्रित्वी पर आए दिन ज्वार वब भटाएं आते रहते हैं इसका मूल कारण प्रित्वी और चंद्रमा के बीच गुत्वा करसल बल है नमबर शेक्स प्रित्वी के आंतरिक कोर का तापमान लगभग 5400 से 6000 डिग्री सेल्सियस है इसी कारण ज्वालमुखिश निकलने वाली मैगमा बहुत ही कर्म होती है नमबर शेवेन प्रित्वी पर होने वाले मौशम का बदलाव इसके सुर के चारो और घुडन गति के कारण होता है आपको पता है प्रित्वी दिवस कब मना याता है अगर पता हो तो इसका उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में दे और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग फैक्ट के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देंजे हैं